जो शीश महल वाला मामला हुआ था केजरीवाल का, जिसे टाइम्स नाउ वालों ने खूब दिखाया था इसको, तो उस समय सभी लोग बोले थे।
हम्म।
उसमें मीनाक्षी लेखी भी टीवी पर आती थी, दिल्ली के सारे सांसद आते थे, मनोज तिवारी के बाइट्स दिखाई दे जाते आती थी, प्रवेश वर्मा आते थे, रमेश बिधूड़ी को दिखाया जाता था।
हम्म।
लेकिन ये बात सही है कि अमित शाह ने उस पर कभी कोई बयान नहीं दिया। एक तरह से उन्होंने इसको एक्नोलॉजी नहीं किया था कि हाँ वास्तव में कुछ ऐसा है।
हम्म।
लेकिन देखिए उन्होंने क्या खूबसूरत तरीका अपनाया और क्या बेहतर मंच चुना उन्होंने कि parliament में जहां दुनिया देखती है वहां पर उन्होंने बोला।
हम्म।
और मैं आपको बताऊं कि उनकी 20 मिनट की स्पीच है, हाँ तो मैंने वो इसलिए डाली स्पेशली क्योंकि जो अच्छी स्पीच होती है वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो उसमें 20 मिनट के लगभग वो बोले और उसके सुनने वाले जो आखिरी के 5 मिनट हैं उसमें वो full पॉलिटिकल बोले, जिसे कहते हैं कि वो आपने जो गर्दा उड़ाने वाली बात कही है, धागा खोलने वाली बात जो है वो आखिर के आखिर के 5 मिनट में ही हुई है।
हम्म। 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 हाँ।
और जब उन्होंने ये कहा तो उसमें केवल उन्होंने अरविंद केजरीवाल पर ही निशाना नहीं किया, उन्होंने कांग्रेस को भी कहा।
हम्म। हाँ।
अंतिम लाइन जो कहते हुए वो बैठे हैं नीचे, उन्होंने ये कहा कि आप इनका बिल पास करवाओ या रुकवाओ, parliament से इस बिल के पास होते ही ये आपके पास आने वा, रहने वाला नहीं है।
हम्म। हाँ।
नाम नहीं लिया उन्होंने अरविंद केजरीवाल का, लेकिन उनका इशारा यही था कि आप इनका आप किसी भी तरह से साथ दे दो, लेकिन ये जब जैसे ही ये बिल पास होगा, parliament का session खत्म होगा, ये आपका साथ छोड़कर भाग जाएंगे, तो इनका भरोसा मत कीजिए।
हाँ, हाँ। हम्म।
उन्होंने कांग्रेस वालों से साफ तौर पर यह भी कहा कि भाई जब आपकी और हमारी सरकार थी, एक बार हमारी, कभी आपकी आ गई, कभी हमारी आ गई, शीला दीक्षित जी बन गई 15 साल के लिए, कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म।
दिक्कत तो 2015 से शुरू हुई जब एब्सोल्यूट मेजोरिटी की सरकार बनाई केजरीवाल ने पहले वाली अपनी।
हम्म। हम्म।
पहले तो शीला दीक्षित के सहयोग से बनी थी, जिसमें 39 सीटें कितनी आई थी इनकी निकल के, तो वो तो शीला दीक्षित के सहयोग से बनी थी।
सही बात। हम्म। हाँ।
तो उस, उस उन्होंने कहा कि साफ तौर पर कि कांग्रेस वालों को भी उन्होंने एक तरह से आगाह किया कि ये तुम गलत कर रहे हो, तुम आस्तीन का सांप पाल रहे हो, ये तुम्हें ही डसेगा, छोड़ेगा नहीं तुम्हें।
ठीक।
और मैं आपको दो और चीजों का उल्लेख करना चाहूंगा अमित शाह के अलावा।
जी, जी, सर।
वैसे तो अमित शाह ने जो अपनी स्पीच थी उसका जो पहला 15 मिनट था वो बहुत ही तथ्यात्मक रूप से सही था, वो सारे आंकड़े लेके आए थे आज।
हम्म। हम्म।
हाँ, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जवाहरलाल नेहरू ने ये सब किया था और उन्होंने बहुत सारी चीजें बताई कि इस, इसको स्पेशल दिल्ली को सॉरी इस इसको स्पेशल दर्जा किस तरीके से दिया गया था, किस तरीके से parliament में पंत जी भी इसके खिलाफ हुए थे, सब कई सब लोगों के उदाहरण दिए कि तथ्यात्मक रूप से ऐसा ना लगे कि वो कहीं बिल्कुल आउट ऑफ वे जाकर उन्हें कोई काम किया।
हम्म।
और उन्होंने ये बात भी क्लियर करने की कोशिश की कि जब पहले भी इन्होंने अरविंद केजरीवाल ने ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर ये कोर्ट गए थे, हाई कोर्ट गए थे, वहां से हाई कोर्ट से भी इन्हें मात खाई, फिर सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट में जजों में एक राय नहीं हुई, डिवीजन सही नहीं हुआ, फिर उसके बाद पीठ के पास ये मामला गया।
हम्म।
तो उन्होंने ये बात क्लियर करने की कोशिश की कि ये कोई ऐसा नहीं है कि ओवरनाइट ऐसा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया और उसको पलटने के लिए हमने ऐसा किया।
हम्म।
उन्होंने कहा कि अध्यादेश लाना तो इसलिए जरूरी हो गया था क्योंकि parliament उस समय चल नहीं रही थी, parliament उस समय चल नहीं रही थी।
हम्म।
और इन्होंने देखिए, उन्होंने ये बात उल्लेख कर ली, उन्होंने उन्होंने एक बात छोड़ दी कि जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि साहब अधिकारों में ट्रांसफर पोस्टिंग में जो है दिल्ली सरकार की भी से होनी चाहिए, तो उस दिन उसी दिन 300 अधिकारियों की एक लिस्ट बनाई थी केजरीवाल ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने शायद आपको डिस्कस भी किया था कि इनके ट्रांसफर पोस्टिंग करनी है।
हाँ। जी, जी।
इसके अलावा मनीष सिसोदिया की जो शराब घोटाले की फाइलें थी वो जिसके पास थी, उस अधिकारी के दफ्तर पर ये रात को पहुंच गए थे सौरभ भारद्वाज, और के सब लाओ हमें निकालो, अब तो तुम हमारी कहीं मानोगे।
डरा हाँ।
मतलब सुप्रीम कोर्ट का जो कॉपी है ऑर्डर की, वो भी हाथ में आने से पहले इन्होंने बवाल मचा दिया था।
हाँ।
तो अमित शाह को ये बात आज बतानी चाहिए थी।
हम्म।
उन्होंने ये, ये बात निश्चित रूप से उस समय से ही चल रही थी कि भाई ये अगर इनके वास्तव में इनके पास अधिकार आ जाते हैं इस तरह के, तो ये तो बवाल मचा देंगे। और उन्होंने ये अपनी बात जो है पुष्ट करने के लिए पंत जी का, गोविंद बल्लभ पंत का जो है नाम भी लिया कि वो भी कह रहे थे कि भाई दिल्ली जो है वो एक स्टेट हो सकता है, लेकिन पूर्ण राज्य का दर्जा उसे बिल्कुल नहीं दिया जा सकता।
उत्पात। हम्म। हम्म।
यूनियन टेरिटरी में इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट है नहीं। यूटी में जो है फिफ्टी परसेंट जो होता है।
है नहीं।
और एक मजेदार बात आपको बताऊं, मैंने जो मुझे सबसे अच्छी स्पीच जो लगी आज की, उसमें सबसे अच्छी स्पीच दी आज मीनाक्षी लेखी ने।
जी सर। हम्म।
वो सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं और सारी चीजें जानती हैं, तो उन्होंने तो आज ऐसी ऐसी स्पीच दे दी कि साहब मोदी जी उनका टिकट काटने की इस बार भी नहीं सोचेंगे। अभी अब तक चर्चा है दिल्ली में, चर्चा ये थी कि मीनाक्षी लेखी का टिकट कटेगा और बांसुरी स्वराज को टिकट मिलेगा, जो सुषमा स्वराज की बेटी है, उनका चर्चा है इस समय।
हाँ। हाँ।
हाँ, क्योंकि उसे उन्हें काफी बढ़ाया जा रहा है, उन्हें काफी प्रमोट कर रहे हैं, मोदी जी पसंद करते हैं उन्हें। लेकिन आज मीनाक्षी लेखी ने जिस तरह से बोला है, इन्होंने वही काम कर दिया कि जब वो चौकीदार चोर है मामले में राहुल गांधी को इन्होंने लपेटा था और माफी मंगवाई थी, उसी पे इनका टिकट बच गया था उस मामले पे ही।
हम्म। जी, जी।
तो आज भी मीनाक्षी लेखी ने जम के धोया और मीनाक्षी लेखी ने तथ्यात्मक रूप से बातें कही।
हम्म।
उन्होंने कहा कि जब दिल्ली में बाढ़ आती है तो आपसे तो कुछ होता नहीं, हमें सेना बुलानी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
सेना वाले यमुना के जो स्लाइड्स हैं वो काट के पानी वहां से निकालते हैं। तो फिर आप बताइए कि ये केंद्र सरकार के सहयोग के बिना दिल्ली कैसे बच जाती बाढ़ से।
हम्म। हम्म।
उन्होंने ये भी बात कही कि कि कोविड के समय में की बातें याद दिलाई उन्होंने कि आप कह रहे थे हमारे पास गैस नहीं, वो ऑक्सीजन नहीं है, लिक्विड ऑक्सीजन जो होती है, कि हमने इतनी लिक्विड ऑक्सीजन भेजी कि आप वहाँ ये भूल गए ये लोग कि हमें कहाँ कहाँ जरूरत है, इनके पास कोई प्लानिंग ही नहीं थी, प्लांट नहीं थे कि किसी हॉस्पिटल में कि साहब हमें वहां चाहिए, गाड़ियां आई खड़ी हुई हैं दिल्ली के बॉर्डर पर, लेकिन इनके पास है क्रायोजेनिक प्लेन, स्पेशल प्लेन भेजे गए जहां से ऑक्सीजन मंगाई गई।
सही बात। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। सही बात।
और उन्होंने ये भी कहा कि हम दिल्ली में सफदरजंग, एम्स जैसे बड़े बड़े हॉस्पिटल दिल्ली में केंद्र सरकार चलाती है, और अगर वे दो हॉस्पिटल आप यहां से हटा दें तो यहाँ दिल्ली की स्वास्थ्य सेवाएं भी लड़खड़ा जाएंगी, जिस पर केजरीवाल बड़ा घमंड करते हैं कि हमने वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल बनाए हैं। तो दिल्ली की सांसद हैं, उन्होंने केजरीवाल को उनकी औकात के हिसाब से पेला।
हम्म।
और एक बहुत मजेदार बात मीनाक्षी लेखी ने कही, अरविंद केजरीवाल जो चौथी पास राजा वाली कहानी सुनाते हैं, तो मीनाक्षी मीनाक्षी लेखी ने शुरुआत वहीं से की कि ये जो चौथाई दिल्ली का चीफ मिनिस्टर है, उन्होंने चौथी पास वाले को चौथाई दिल्ली, आ, के वन फोर्थ दिल्ली का जो चीफ मिनिस्टर है, तो उसे थोड़ा अपनी औकात में रहना चाहिए, नाम तो नहीं लिया उन्होंने।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो काफी बातें कही। और उसके बाद फिर हरसिमरत कौर बादल ने भी बहुत अच्छी बातें कही। वो हालांकि सात आठ मिनट ही उन्हें समय मिला बोलने के लिए।
जी।
हरसिमरत कौर बादल ने तो कहा कि साहब ये जो केजरीवाल हैं, इन्होंने तो हमारे चीफ मिनिस्टर को अपना ड्राइवर बना रखा है, वो सारे देश में इनको घुमाते हैं अपने स्टेट प्लेन में <laughs> और ये ड्राइवर हमारे सीएम साहब जो है वो गायब रहते हैं वहां से।
हम्म।
और हकीकत बात सही भी है उनकी कि स्टेट प्लेन में वो सारे देश में घूमे भगवंत मान के।
सही बात।
और दूसरा उन्होंने एक बात और भी कह दी कि ये दिल्ली वालों को पंजाब के कोटे से राज्यसभा भेज रहे हैं।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल का कायदे से जलील होने का दिन था और वो पूरा तरीके से आज जलील हुए हैं। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि ये आम आदमी पार्टी जो है, इसका कोई वहां पर ऐसा प्रतिनिधि है नहीं।
जी।
एक सांसद इनके जालंधर वाले हैं, वो थोड़ा बहुत बोले, शायद उन्हें आज सस्पेंड वगैरह भी कर दिया गया, बाहर भी निकाला गया, वो काफी हल्ला गुल्ला कर रहे थे, तो वहां सुनने वाला कोई था नहीं।
जी। जी।
तो इसलिए अमित शाह ने जो है अंत में फिर जब केजरीवाल की तरफ से कौन सुनता वहां, तो उन्होंने फिर कांग्रेस वालों को जम के रेला, कांग्रेस वालों को कहा कि साहब आप गलत कर रहे हो, ये जो भी कर रहे हो ये आस्तीन का सांप है, इसे मत पालो।
हम्म। हाँ।
तो बढ़िया डिबेट हुई। पहली बार ये मौका है कि केजरीवाल को लेकर उनका नाम लिए बिना अमित शाह इस तरह से बोले।
जी।
मैंने किसी जनसभा में भी कभी अमित शाह को उन पर इस तरह से कटाक्ष करते हुए मैंने नहीं देखा।
हाँ।
और उन्होंने तो फिर बाद में वो बात कह ही दी कि आप गठबंधन गठबंधन बनाने के लिए आप कुछ भी कर लो, कुछ भी हो जाए, लेकिन पूर्ण बहुमत के साथ मोदी जी तीसरी बार प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं।
मतलब हाँ। हम्म।
उस पर तालियां भी खूब बजी वहां पे। कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है 370 वाले मामले पर, डेली हियरिंग हो रही है। सोमवार और फ्राइडे को छोड़कर मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार ये तीन दिन लगातार उस पर सुनवाई होती है, शायद सैटरडे में भी होती है, पता नहीं सैटरडे में उसमें नहीं नहीं, उसमें बहुत तथ्यात्मक रूप से कई बातें हैं, जिस तरह से ये बातें हैं।
हम्म। जी।
ये जो राघव चड्ढा ने आज बयान दिया है, उसी उसी बात को एक तरीके से डीवाई चंद्रचूड़ ने कल अपनी बात में वहाँ कहा है।
हुँ। हुँ।
जब उन्होंने कपिल सिब्बल ने ये कहा कि साहब वहाँ कॉन्स्टिट् वहाँ पर जो संविधान सभा थी जम्मू कश्मीर में, वो उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ इक्यावन में खत्म हो गई और उन्नीस सौ सत्तावन तक वहाँ स्टेटस शून्य रहा, तो वहाँ की उसका उसका फैसला parliament कैसे ले सकती है?
हाँ। हुँ। जी।
तो डीवाई चंद्रचूड़ ने वहाँ पर यह कहा कि भाई parliament तो इस देश के लोगों की ही चुनी हुई है, वो तो सर्वोच्च संस्था है, वो कोई डिसीजन क्यों नहीं ले सकती?
हुँ। हुँ।
parliament अगर कोई डिसीजन लेती है तो उस पर राष्ट्रपति की मोहर लगती है। तो उन्होंने कहा कि अगर वहाँ पे संविधान सभा नहीं रही है जम्मू कश्मीर में, तो इसका मतलब वहाँ 370 को हटाया नहीं जा सकता।
हुँ।
एक जो चीज टेम्परेरी रूप से लगाई गई थी उसको आप परमानेंट कर दे रहे हैं इस सिर्फ ये बहाना बनाकर।
हुँ। हुँ।
तो जस डीवाई चंद्रचूड़ ने वहाँ पर अप्रत्यक्ष रूप से ये कहा कि parliament जो है वो देश के द्वारा चुनी गई सर्वोच्च संस्था है, उससे ऊपर कुछ है नहीं, और उन्होंने parliament की पावर को माना है। तो राघव चड्ढा जो जिस तरह की ये बातें कह रहे हैं वो बचकानी बातें हैं।
हुँ।
राघव चड्ढा को मैं वैसे बहुत पढ़ा लिखा और समझदार शख्स मानता हूँ, लेकिन पता नहीं पिछले काफी समय से अब परिणीति चोपड़ा के चक्कर में पता नहीं क्या इन्हें हो गया है, उल्टे सीधे बयान ये देने लगे हैं। मैंने एक वीडियो भी हाल ही में बनाया था राघव चड्ढा को लेकर, इनकी जो सगाई हुई थी वहां कपूरथला हाउस में दिल्ली में, लेकर बड़ा झगड़ा हुआ आम आदमी पार्टी में।
हुँ, हुँ। हाँ।
भगवंत मान ने कहा कि जो कपूरथला हाउस है ये पंजाब गवर्नमेंट द्वारा बना चल संचालित है, जैसे यूपी भवन है, बिहार भवन है, महाराष्ट्र भवन है, ऐसे कपूरथला हाउस है दिल्ली वालों का, यहाँ पंजाब वालों का दिल्ली में।
हाँ। हुँ। हाँ, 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 हाँ। हुँ।
तो वहां पे गेस्ट हाउस है, बहुत बढ़िया बना हुआ है और खाना वाना भी बढ़िया मिलता है, पंजाबी डिशेज अच्छी मिलती है वहाँ।
हुँ।
तो वहां इन्होंने अपनी सगाई कराई, प्रियंका चोपड़ा वगैरह सारे गेस्ट आए थे। तो ये किसी फाइव स्टार होटल में भी कर सकते थे।
हाँ।
इस बात को लेकर भगवंत मान ने खुद को बड़ा बेइज्जत महसूस किया।
हाँ। हाँ।
लोगों ने वहां पंजाब में उनकी खिल्ली उड़ाई कि ये सुपर सीएम है यहाँ के राघव चड्ढा, और उनकी सगाई का प्रोग्राम भगवंत मान करा रहे हैं अपने खर्चे पे वहां पे दिल्ली में।
हुँ। हाँ। हाँ।
क्लैश बढ़ गया है। हाँ, मैंने अपने वीडियो में उसमें बातें काफी स्पष्ट की हैं, बड़ा लोगों ने पसंद किया है उसे।
हुँ। दो
केजरीवाल इस ट्वीट में ये दिखाना चाहते हैं कि मैं INDIA के साथ रहूंगा, मेरे पर विश्वास करो। ये बात जबकि मैं भी अरविंद आज अमित शाह ने तो आज कही है, उस कपूरथला वाले वीडियो में मैं ये बात कह चुका हूं कि देख लीजिएगा, मैंने उसका टाइटल ही ये दिया है कि संसद के बाद दूसरी बुरी खबर पंजाब से आने वाली है।
हुँ।
ये parliament का session खत्म होते ही देखना तीसरी मीटिंग में अरविंद केजरीवाल का भाग लेना मुझे तो तय बिल्कुल नहीं लग रहा है, जो विपक्ष की बैठक होने जा रही है।
हुँ। नहीं, नहीं अ, वि
तो ये हमेशा कहता रहा हूं कि 2024 का जो चुनाव है उस उसके चुनाव के आते आते केजरीवाल की दशा दिशा और इनकी पार्टी की जो स्थिति है वो बहुत जल्द क्लियर हो जाने वाली है।
और मैं लगातार ये कहता रहा हूँ कि अरविंद केजरीवाल देर सवेर अंदर तो जाने ही है। और अब देखिए, अब अभी फिलहाल अगर इस पूरे प्रकरण को लेकर कोई जाँच होती है, जैसे कि कुछ जाँच शुरू होने की बात भी चल रही है और इसमें ईडी वगैरह एक्शन ले भी सकते हैं, तो इन, इन, इनमें अरविंद केजरीवाल कोई सबूत दे नहीं पाएँगे।
हम्म। हम्म हम्म।
ये जो शीश महल वाला मामला है, और ये कोई शीश महल वाला मामला किसी टीवी चैनल ने नहीं खोला है, ये खुद सरकार का खोला हुआ मामला है।
हम्म। हाँ।
इस तरह के, इस तरह के मामले जो है वो हैसियत नहीं है किसी पत्रकार की कि वो इस तरह के मामले खोल दे। इतनी सारी फाइलें, जितने भी बिल, टाइल कहाँ से मंगाई, पत्थर कहाँ से मंगाए, कोविड के टाइम में काम हुआ, ये सब जो चीजें हैं ये जो है वो बताई जाती हैं, ब्रीफ की जाती हैं, उसी के आधार पर ये सब खुलासा हुआ था।
हम्म।
तो निश्चित रूप से कड़ियाँ तो जुड़ ही रही हैं। और देखिए, राघव चड्ढा ने एक दिन बड़ा बयान दे दिया था कि साहब शराब घोटाले में मेरा नाम लिया जा रहा है, कि जबकि उसका राघव चड्ढा, संजय सिंह, इन सब लोगों के नाम उसमें जगह जगह पर आते हैं, जो चार्जशीट दाखिल हुई है कि ये यहाँ पर मौजूद थे उस समय जब ये बात हो रही थी, उस समय फला मौजूद थे, तो सब जगह इनके नाम है।
हम्म। आते हैं। जी।
बस ये है कि वो कड़ियाँ जुड़ने की देर है और दूसरे इशारा होने की जरूरत है कि अमित शाह इशारा करें, अगला नंबर किसका है तो लग जाएगा।
हाँ।
लेकिन अभी थोड़ा सा मामला मुझे लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल को लेकर थोड़ा सा पीछे ये इसलिए हट गए हैं, जैसे कि के कविता वाला मामला भी है। कविता वाले मामले में आपको पता ही होगा कि उस पर आगे कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हाँ।
देखिए, उसमें होता क्या है कि अगर आप किसी पर ज्यादा जोर करते हैं तो एक दूसरा ये भी रहता है कि इसका एक अच्छी प्रतिक्रिया भी होती है, सिंपैथी भी मिल सकती है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो उसी तरीके से जो केजरीवाल है, केजरीवाल को भी थोड़ा सा इसलिए छूट दी जा रही है कि पंजाब में बीजेपी को भी लगता है कि उनके सामने तगड़ा चैलेंज आम आदमी पार्टी इस बार बनेगी, और दिल्ली को लेकर भी बीजेपी को लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि कांग्रेस अगर मिल जाए साथ में तो एक आध सीट बीजेपी की दिल्ली में कम हो जाए।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये इसलिए जो कहते हैं ना कि हार्ड हिटिंग स्टैंड अभी इस पर कोई नहीं लिया जा रहा है अरविंद केजरीवाल को लेकर, वरना देर सवेर होना तो है ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर तीसरी बार आते हैं मोदी जी तो फिर केजरीवाल बचेंगे नहीं, केजरीवाल की पार्टी ही टूटेगी सबसे पहले तो।
बिल्कुल।
और ये पार्टी की टूट कहाँ से होगी, आप जानते हैं कि पार्टी की टूट होगी पंजाब से। भगवंत मान एक जिसे कहते हैं ना कि एक भरे पूरे घर का सिख, सिख है और जमीन से जुड़ा हुआ आदमी है, उसकी पॉपुलैरिटी है और एक्सेप्शनल तरीके से मैं कहूँगा कि ईमानदार है।
हाँ।
भगवंत मान को तो लग रहा है कि उन्हें लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी मिली है।
हाँ।
पंजाब जैसी स्टेट का जो चीफ मिनिस्टर बनना ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
बहुत बढ़िया।
कभी पंजाब, इस पंजाब एक ऐसा स्टेट है जिसमें से चार-चार राज्य निकल के बन चुके हैं, इतना बड़ा स्टेट हुआ करता था।
हम्म। हम्म।
बॉर्डर का इलाका है, एक ज-, एक ऐसा इलाका है जहां से हर घर से लोग फौज में, मिलिट्री में होते हैं, तो वो उन्हें प्राउड फील करना चाहिए कि वो ऐसे स्टेट का उन्हें मिला है।
बहुत
और अगर वो अरविंद केजरीवाल के इस तरह से पपेट बने रहेंगे, और जैसे हरसिमरत कौर बादल ने आज कहा उन्हें के ड्राइवर बने हुए हैं, मुझे लगता है कि भगवंत मान अगर इसमें थोड़ा सा संभल जाएंगे, मैं आपको दावे के साथ ये बात कह सकता हूं कि वो ना सिर्फ इनकी पार्टी को तोड़ देंगे, अरविंद केजरीवाल से बड़े नेता बनने की भी हैसियत में आ जाएंगे। पंजाब में उनकी लोकप्रियता जबरदस्त है, मैंने उनके डिस्ट्रिक्ट में घूम के संगरूर में देखा हुआ है, संगरूर में उनकी लोकप्रियता जबरदस्त है, अपने इलाके में लोकप्रिय हैं वो, जनता के बीच रहते हैं, जुड़े हुए हैं लोगों से।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हाँ, हाँ। बिल्कुल।
और फिर उनका जो कॉमेडियन का एक ऑरा रहा है कार्यकाल, वो जिस तरीके से घर घर में लोकप्रिय हैं, एक जाना माना फेस है। तो आने वाले समय में आम आदमी पार्टी को आगे ले जाने की क्षमता भी वो रखते हैं। ऐसा भी नहीं है कि अरविंद केजरीवाल नहीं होंगे तो भगवंत मान ऐसा नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
देखते हैं, लेकिन इसमें समय लगेगा। 2024 के चुनाव के बाद चीजें स्पष्ट होंगी इसमें। अभी तो खेल चलेगा INDIA वाला। देखिए, उन्होंने कह दिया कि पंजाब में और इसमें जो है दिल्ली में इनकी 10 सीटें आएंगी
हम्म।
अरविंद केजरीवाल की। तो बताइए 10 सीटें कैसे आ रही हैं?
सही बात।
आप बताइए, क्या सारी की सारी सीटें पंजाब की ये लड़ने जा रहे हैं या सारी की सारी दिल्ली की सीटें ये लड़ेंगे?
हम्म।
क्या, क्या कांग्रेस को नहीं देंगे? इस तरीके से जो पुश किया जाता है। इन्होंने कह दिया कि उस सर्वे में एक बहुत अजीबोगरीब बात जो मुझे देखने को मिली, उन्होंने कह दिया कि महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे फिर से वो सामने आएंगे उभर के, है ना।
हम्म। जी सर। हाँ।
नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।